बुजूब दमपत्तिकार से जा रहे होते हैं और आपस में बात कर रहे होते हैं कि अभी हम कहां पोचे हैं अचानक उनके पीछे एक ट्रक आता है बुरा सीशे में देखकर कहता है ट्रक के नंबर प्लेट में बीटिंग यू लिखा है बुरिया कहती है ट्रक बहुत पास आ चुका है ट्रक साइट से निकल जाता है बुरिया बिलती है यह तो वही ट्रक है और दोनों जो देखते हैं उसके बाद बुरा गारी की स्पीड तेज कर देता है अचानक बुरे की नजर सीशे पर पड़ती है ट्रक दोबारा उनके बुर्या कहती है हमें से दूर रहना चाहिए। 23 दुनों तक लोगों को मारता है उसके बाद गायव हो जाता है अचानक लड़की गारी रोकती है भाग कर पेर के निचे उल्टी करती है पेर पर सुरी के इंगड़ा होता है लड़का लड़की को परपोस करने के लिए सोच रहा होता है शैतान रगरत हूँ आगे बढ़ता है खाता है और अपने पराने रोप में आ जाता है खेत के पुतले के पास जाता है एक कारा कर रुपती है लड़का उतर कर लड़की को फ्रن करता है बात करने के बाद वो टॉilet कर रहा होता है करवे काउं काउं कर रहे होते हैं अचानक शैतान उसके पीछे आता है और मार देता है लड़की के कार के पीछे करवे आ जाते हैं दोनों एक दुकान में रुपते हैं लड़की चीजों को छूने से मना करती है लड़के के हाथ में कुछ चुप जाता है दुकान की मालके ना जाती है लड़की पूछती है कि हम यह address डून रहे है वो कागज के मकसे में address समझा रही होती है लड़की जैसे ही उसका हाथ पकड़ती है उसको vision होते है दोनों जाने लगते हैं औरत कहती है बदाई हूँ फिर लड़की से कहती है लड़के को नहीं पता है क्या और अथ फोल पर किसी से बूलती है कि हमें पेर के साथ फल भी मिला है वह बहुत खुश होगा दोनों होटल पहुचते हैं लड़की गोरे को फोल करती है फोल वोईस मेल में जाता है उधर शैतान अपने ट्रक में सामान देख रहा होता है लड़का लड़की भूतिया पार्टी में जाते हैं वहां का महुल अजीब होता है लड़का जंगल की तरफ बढ़ता है सिग्रेट जला रहा होता है कि तब शैतान उसको उठा कर टांग देता है और उसको बाहर डालता है लड़का निशाना लगाने का खेल खेलने जाता है तो वो लड़की की निजर सुरी केन पर पड़ती है वो उसको ध्यान से देखती है दुखान वाला मारता है फिर लड़की को माना सिखाता है और निशाना लग जाता है लड़की की निकटी है वो उनी में देखती है कि एक मिशान बुना है और उसकी आखों के सामने कुछ अलग दिखने लगता है पार्टी चल रही होती है, क्रीपर ट्रॉ होने वाला होता है मीडियो में ग्रैंड प्राइस के बारे में बताते हैं औरत पर चेल आती है, लड़की जीतती है दोनों को अंदर ले जाते हैं, कागच को साइन करने को कहते हैं गाड़ी रुकती है, सब उतरते हैं बुड़ा बताता है, यह जगा बहुत पुरानी है और इस जगा को सबसे बड़ा भूतिया जगा माना जाता है कैमरा मैन बुलता है, कैमरा में ही चल रहा उसका बॉस उस पर गुस्सा होता है और उसको गाजया देने लगता है तो भी लड़की अंदर जाने लगती है लड़का उसके पीछे बागता है उधर शैतान पहाल पर चड़ता है और उसकी नजर लड़की पर पढ़ती है, दोनों आगे बढ़ते हैं इधर कैमरामेन फोल की लाइट जला कर आगे बढ़ता है, दोनों को आवाज लगाता है एक साय के पीछे जाता है, साया बढ़ता है, वो पीछे जाता है तब ही कौवत जी से चिलाता है दो हाथ उसको उपर उठाते हैं और कैमरे पर खूल तपकता है तीनों टॉर्च लेकर आगे बढ़ते हैं लड़की लड़के से कहती है हमें यहां से निकलना चाहिए लड़का उसको उठी देने लगता है शैतान लड़की को ठाकर ले जाता है तीनों को कैमरा मिलता है लड़की कहती है क्या यहां किसी जानवर का काम है तबीलर का चिलाते हुए आता है पुलिस बुलाओ बुलते हुए भागता है टकराता है माईकल की लास पड़ी होती है बॉस बुलता है इसको मारने वाला आस पास ही है जल्दी घर के अंदर चलो उधर लगी रस्ती से बंदी होती है शैतान को देखकर डरती है वो उसको चाकू मारता है इसे ही चारों अंदर गुशते है बाहर से तीन गने दर्वाजा बन करके कहते है कि ये चारों अब तुम्हारे है तीनों उसको मारने के लिए आगे बढ़ते है बुरा हवा में गुली चलाता है इदर शैतान चाकू निकालता है हवा में ओड़कर उपर पहुंचता है लड़की कहते हैं यहां से निकलने का रास्ता ढूनना होगा लड़का कहते हैं यह जाल है क्रीपर का बुरा बुलता है वो कहानी है लड़का बुलता है मैंने देखा है लड़का दोनों से कहता है कि हमें टीम की तरह काम करना होगा तभी हम बज़ पाएंगे तभी कोई दरवाजे पर मानने लगता है चारों उबर भागते है तभी लगी के हाथ में खून टपकता है बूर पर देखते हैं लाज टंगी होती है दंदंगी आवाज के साथ क्रीपर अंदर आता है बुड़ा गंतानता है क्रीपर ना करने का इशारा करता है वो फायर करता है क्रीपर कुलाडी मार कर जोर से चिलाता है चारों के कान में दर्द होता है वो उनकी तरफ बढ़ता है लड़का तलवार उठा कर kreeper के हाथ पर हमला करता है कreeper लाष् का हाथ मिकानी कर खाता है उसका नएा हाथ आजाता है इधर लड़की का हाथ चाकु पर लगता है वो रस्ती काट कर मैठ के लिए चिल्लाती है लड़की के हाथ सुरीके लगता है वो सुरीकेनों को अपने पास रखती है इदर लड़की भागने का रास्ता ढूल रही होती है फोन निकालकर मैसेज बेचती है तभी पीछे से हाथ आता है लड़की के बाल टूपते है वो भागती है क्रीपर दिए दिरे आगे बढ़कर गाना लगाता है लड़का बूलता है उससे बचने का एक ही रास्ता है कि उसके लोगों को मारने के दिन खतम हो जाए तभी चट से लड़की गिरती है वो सब भागने रस्ता डूमने लगते है तभी लड़की को फोन दिखता है वो भागता है उसके पैर क्लैम पर फस जाते हैं लड़का पुलिस को फोन करता है, पुलिस वाली उसकी बात का विश्वास नहीं करती है, तब ही क्रीपर चाकू फेक कर फोन काट देता है, फिर सब भागते हैं लड़की कहती है, हमें उसे मारना होगा, हमें उसको फसाने के लिए जाल बिचाना होगा, तब ही क्रीपर दरवाजा तोड़ देता है, लड़की गिरती है, उठकर भागने लगती है, वो कुलारी से मार देता है, क्रीपर लड़की को कीच कर ले जाता है, वो सब एक कमरे में पहुंचते हैं, वहां रखा समान देखकर दंग रह जाते हैं, लगकी की आँकों के सामने को चलने लगता है तीनों दर्वाजे के छेट से बाहर देखने की कोशिश कर रहे होते हैं अचानक क्रीपर जोर से चीखता है, सब नीचे गिरता है, क्रीपर लड़की गुंदी कर भाग जाता है, फिर गाना लगाता है उपर से खून टपकने लगता है, जो की नाली में बहरा होता है, वो पत्तर उठा कर देखते हैं, नीचे लास सेटंगी पड़ी होती है क्रीपर मजे से खा कर उठता है, लड़की लड़की को बताती है कि प्रेगनेंट हो, शैतान इसले पीछे पड़ा है, उसको मेरा बच्चा चाहिए लड़का अकबार देखकर बताता है कि ये लोग उसको खिला रहे हैं, लड़की कहती है मुझे मालूम है, हमें क्या करना चाहिए लड़की कहती है जिन्दा रहो बच्चे को ले जाओ हमेशा जिन्दा रहो बच्चे को ले जाओ हमेशा जिन्दा रहो बच्चे को ले जाओ